नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एस एम एजुकेशन के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। अगर आप सोच के बैठे हैं कि बहुत कम समय बचा है Admission के लिए MBBS और BDS Admission के लिए, तो आपको एक बहुत अच्छी, बहुत ही अच्छी न्यूज़ है आपके लिए कि डेट एक्सटेंड होकर के फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक हो जाएगी। और ये नोटिस जो है कुछ ही देर में आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे एन टी ई के आपको डिस्प्ले हो जाएगी। एनएमसी में एनएमसी की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को एक प्रे दी गई है जिसमें ये लिखा हुआ है कि in view of reopening of medical college after lockdown on account of COVID nineteen pandemic, the time schedule prescribed earlier could not be followed and accordingly the National Medical Commission has filed application in the honourable in the Honorable Supreme Court praying for extension of last date of admission MBBS course for the academic session 2021 from 31st August 2020 to 15 January 2021। जो आपने देखा था कि 31 दिसंबर अभी तक हमें जानकारी थी लास्ट डेट होनी है, वो आपको एक्सटेंड होकर के 15 जनवरी 2021 तक हो जाएगी नेक्स्ट ईयर तक, और आपको 15 डेज का एक्स्ट्रा टाइम मिलने वाला है। तो इन 15 डेज में बहुत सारी सीटें जो बची हुई है डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स में, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में है, गवर्नमेंट कॉलेजेज में भी है, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ में है, तो इसके लिए बहुत बड़ा अपॉर्चुनिटी है। मे बी पॉसिबल है कि जिनकी, जिन स्टेट के लिए मॉपअप राउंड का रजिस्ट्रेशन हो चुका है वो मॉपअप राउंड के रजिस्ट्रेशन दोबारा कराया जा सकेगा। और दूसरी इसमें है extension of last date of admission in super speciality medical course for the academic session 2021 from thirty first August to fifteenth of January. The order passed by Honorable Supreme Court will be uploaded on NMC website in due course. तो जल्दी ही वेबसाइट पे आपको एनएमसी की वेबसाइट पे अवेलेबल हो जाएगी। आ, तो ये बहुत ही अच्छी न्यूज़ है। और जो कैंडिडेट को लग रहा है कि नहीं अभी तो समय ही नहीं बचा, सीटें नहीं बची हैं, दोनों गलत हैं। आपके पास जो न्यूज़ अगर है, समय भी बहुत एक्सटेंड हो गया है और सीटें भी बहुत संख्या में बची हुई है। ज़रूरत है कि आपको कैसे काउंसलिंग में आगे प्रोसीड करेंगे। अगर आपके पास मार्क्स कम है या जस्ट क्वालिफाइड हैं तो आपको ये देखना होगा कि किन किन स्टेट में जाकर अप्लाई करें, ताकि आपका जो बजट है उस बजट में कैसे आपको मेडिकल कॉलेज मिल जाए, MBBS कोर्स मिल जाए या BDS कोर्स मिल जाए। अगर आप सोच रहे हैं कि कुछ समय बाद फिर से एग्जाम होगी छः महीने के अंदर, तो नेक्स्ट टाइम हम अटेंड करके अच्छे मार्क्स ले आएंगे, तो कोई ज़रूरी नहीं है, क्योंकि बहुत सारे कैंडिडेट्स जिन्होंने अच्छे मार्क्स लाए थे लास्ट टाइम, कोविड नाइन्टीन का समय, पेंडेमिक का टाइम है, अच्छे से एजुकेशन हो नहीं पा रही है, वर्क एजुकेशन ऑनलाइन हो पा रही है, तो कितने अच्छे से सीख पाते हैं इसका कोई भी भरोसा नहीं है। तो नेक्स्ट टाइम आप क्वालिफाई भी कर पाएँ या कितना स्कोर इम्प्रूव कर पाएँ इसका भी कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि बहुत ही डायनेमिक रूप से ये सिलेबस रहता है और उसका पेपर का टफनेस लेवल रहता है, कभी कट ऑफ ऊपर हो जाता है, कभी डाउन हो जाता है और देखने में आ रहा है कि हर एक ईयर कट ऑफ बढ़ ही रहा है। इस ईयर तो पेपर ईजी थी तो कैंडिडेट्स ने क्वालिफाई कर लिया। अगर पेपर टफ आ जाती है तो जो कैंडिडेट क्वालिफाई कर लिए थे वो भी अगर क्वालिफाई नहीं करते हैं तो मेरे सजेशन से ही रहेगा सही कि सीटें हैं, आप उसमें से छानबीन करके देखें कि कौन सीटें आपको मिल सकती है आपके बजट में। अगर आपको पता नहीं चल रहा है तो आप हमें डिस्क्रिप्शन में दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं ताकि आपको बताया जाए कि कैसे कैसे आपको सीट मिल सकती है, कहाँ पॉसिबिलिटी है। और लास्ट तक बने रहेंगे तो स्टे वैकेंसी राउंड भी है, मैनेजमेंट कोटा की सीट है जिसको निगोशिएट करके दिया जाता है, तो बहुत सारी अपॉर्चुनिटी आपके पास आएंगी। उससे अच्छा है अगर आपके पास बजट से दस, टेन लैक्स, फाइव लैक्स एक्स्ट्रा लग रहा है तो मैं मैं आपको सजेस्ट, सजेशन दूंगा कि लोन लेकर के आप एडमिशन ले सकते हैं। और एक साल बर्बाद होने से अच्छा है कि एक साल को आप इन्वेस्ट करें एक ऐसे डायरेक्शन में जो कि निश्चित हो, डेफिनेट डायरेक्शन हो, क्योंकि आप एक साल पहले MBBS डॉक्टर बन जाएंगे तो एक साल में जो अर्निंग होगी वो भी मतलब आपकी सो मच हो सकती है। तो बहुत सारे पॉइंट्स हैं, इसको ध्यान में रखते हुए, और ये बहुत ही बड़ा नोटिफिकेशन है आप लोगों के लिए कि पंद्रह दिन का एक्स्ट्रा टाइम मिल रहा है तो इसमें बहुत कुछ किया जा सकता है, बहुत कुछ हो सकता है। तो बहुत सारे डिसीजन चेंज होंगे जो स्टूडेंट्स ने लिए हैं, बहुत कुछ होने वाला है। जैसे आपने अगर सोच के रखा होगा कि नीट, NEET-UG का एग्जामिनेशन अगर अप्रैल में हो रहा है तो उसके एक महीना बाद यूजी का भी एग्जामिनेशन करा दिया जाएगा, वो भी अभी के लिए बहुत समय है और उसमें कितना पोस्टपोनमेंट हो सकता है या होगा ये कहा नहीं जा सकता, डिले तो होगा ही। अगर आप सोच रहे हैं कि छः महीने के अंदर फिर से काउंसलिंग हो जाएगी तो ये मुझे पॉसिबल नहीं लग रही है, क्योंकि अभी एक साल तो या नौ महीने दस महीने तो लग ही जाएगा। तो ऐसा नहीं है कि छः महीने बाद हो रही है, तो आप पहले ट्राई करेंगे अभी जो अपॉर्चुनिटी है उसको कैसे ग्रैब करें विद इन योर बजट और जो आपका लोकेशन है, आप किस तरह के कॉलेज में जाना चाहते हैं। अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ करना चाहते हैं कोर्स में तो वो भी सभी कोर्स में अच्छे कैरियर की अपॉर्चुनिटी रहती है, डिपेंड करता है आप पे कि आप कितना अच्छा उसमें करना चाहते हैं। सो, आप अगर इस वीडियो को लाइक करना चाहते हैं तो लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लीजिए जो स्टूडेंट्स नए हैं या जो पेरेंट्स नए हैं इस चैनल पे, क्योंकि आप इस पेरेंट्स के हिस्ट्री में जाके देखेंगे तो सभी जितने भी स्टेट्स हैं, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ हैं, डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ हैं और stray vacancy, mop up round, first round, second round, सभी का आपको यहाँ पे हिस्ट्री दिखाई पड़ेगा। और जस्ट इसको फॉलो करने के कारण ही, और हम लोग यहाँ पे लाइव भी आते हैं एक्सपर्ट काउंसलर, जो क्वेश्चन आप पूछेंगे तुरंत उसका जवाब मिलता है। तो इससे बहुत आपको फ़ायदा हो सकता है, बहुत एनालिसिस कर सकते हैं जानकारी लेकर के, और हमें कॉल करके हमारे पेड सर्विस भी सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिससे आपको स्टार्टिंग टू एंड जब तक सीट नहीं मिल जाती आपको गाइडेंस दिया जाता है। तो ये बहुत ही बेनिफिशियल एक प्लेटफॉर्म है आप लोगों के लिए, काउंसलिंग गाइडेंस के लिए और काउंसलिंग प्लेटफॉर्म के लिए, एडमिशन के लिए। So thanks for watching guys and have a good day. Bye.